हेलो स्टूडेंट्स, मैं Navratan Jangid, team chemistry, team CLC। स्वागत है आपका CLC के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। GURUNEETi अपन डिस्कस करने जा रहे हैं और अपने टॉपिक है students D block, F block और मेटलर्जी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से। स्टूडेंट्स आज 20 अप्रैल है और 7 अप्रैल को अपना NEET 23 का एग्जाम है। बहुत कम दिन शेष बचे हैं। साल भर अपन ने खूब सारी तैयारी की है। अब समय आ चुका है कि अपने को ये पता लगे कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चन किस टाइप के आज तक पीछे पूछे गए हैं, तो इसी पैटर्न पर क्वेश्चन स्टूडेंट्स 23 के अंदर आपको मिलेगा। तो क्वेश्चन बहुत ही आसान आसान पूछे जाते हैं स्टूडेंट्स। आपको अगर किसी टॉपिक के बारे में एक बार कंप्लीट थोड़ा सो है ना अच्छे से थोड़ा बहुत पता है तो स्टूडेंट बहुत अच्छे से अपन क्वेश्चन को आसानी से अपन कर पाते हैं। तो स्टूडेंट्स अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ये AIPMT 2014 के अंदर ये क्वेश्चन आया था और ये क्वेश्चन बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है स्टूडेंट। मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो आपको दे रखा है। मैग्नेटिक मोमेंट 2.83 बोर मैग्नेटॉन आपको दे रखा है और पूछा है कि which of the following ion have 2.83 Bohr magneton. तो स्टूडेंट्स जब कभी भी क्वेश्चन के अंदर मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू दे रखी होती है तो वो इनडायरेक्टली आपको अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैग्नेटिक मोमेंट का वैल्यू दे रखा है 1.73 बोर मैग्नेटॉन, अगर वैल्यू दे रखा आपको 2.83 बोर मैग्नेटॉन या 3.87 बोर मैग्नेटॉन या फिर 4.90 बोर मैग्नेटॉन या फिर 5.92 बोर मैग्नेटॉन। तो स्टूडेंट आपको मैग्नेटिक मोमेंट का वैल्यू अगर दे रखा है तो इनडायरेक्टली अपने को नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स दे रखे हैं। स्टूडेंट इसको अपन राइट साइड का जो डिजिट है वही एक प्रकार से नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा। वैसे तो कैलकुलेट करने के लिए अपने को पता है कि म्यू बराबर कितना होता है students, under root N N plus two Bohr magneton. तो म्यू का मान आपको दे रखा है तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आप निकाल सकते हो। और वैसे इसके अंदर स्टूडेंट एक ट्रिक भी बन रही है कि लेफ्ट हैंड साइड का जो नंबर है वही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तो अगर ये वाली वैल्यू दे रखी हो तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो है वो कितना आएगा 1, यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना आएगा 2, और यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 3, यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 4 और यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 5। तो स्टूडेंट अपने को मैग्नेटिक मोमेंट दे रखा है 2.83 बोर मैग्नेटॉन। इसका मतलब यह है स्टूडेंट्स कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं 2। तो कौन सी स्पीसीज है जिसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 2 है? तो टाइटेनियम प्लस थ्री के अंदर स्टूडेंट्स अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना होगा, एक इलेक्ट्रॉन होगा। और अगर अपन बात करें निकल प्लस टू आयन के बारे में तो three D eight four S two configuration होता है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर थ्री डी एट इस आयन का कॉन्फ़िगरेशन होगा तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना आ रहा है 2। आंसर तो अपने को मिल गया है, बट सी आर प्लस थ्री की अगर अपन बात करें तो स्टूडेंट थ्री डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन होगा तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे 3। और एम एन प्लस टू की स्टूडेंट अपन बात करें तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या आएगा थ्री डी फाइव, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे 5। तो स्टूडेंट ये वाला जो आयन है इसके अंदर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं 2, इसका मतलब इसका मैग्नेटिक मोमेंट 2.83 होगा। तो आंसर कौन सा होगा अपना सेकंड।
तो इतना आसानी से स्टूडेंट इस पैटर्न को मैंने डिटेल में आपको इसलिए डिस्कस किया है क्योंकि एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस को अपन डिस्कस कर रहे हैं तो इस पैटर्न पर बेस्ड काफी सारे क्वेश्चन अपने को और भी मिलेंगे। तो रिपीट होने के चांसेस सबसे ज्यादा इस टाइप के क्वेश्चन के। अपन क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो, ये अभी 2014 में क्वेश्चन आया था और 2015 में सेम इसी पैटर्न का क्वेश्चन रिपीट हुआ है। इसके अंदर अगेन आपको मैग्नेटिक मोमेंट का मान दे रखा है स्टूडेंट कितना, 2.84। तो यहाँ पर 2.84 दे रखा है, इसका मतलब स्टूडेंट अपन ने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पता लगा लिए कितने हैं, दो। तो ये जो चार स्पीसीज अपने को स्टूडेंट दे रखा है, इसमें कौन सी स्पीसीज के अंदर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो है वो दो आएंगे। इसमें स्टूडेंट आंसर एग्जैक्टली वही रिपीट हो रहा है इसके अंदर, ठीक है ना। कैसे, cobalt plus two three D seven four S two होता है, तो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, थ्री डी सेवन, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन स्टूडेंट कितने होंगे, तीन। यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन इस आयन का कितना होगा, थ्री डी एट, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे स्टूडेंट, दो। टी आई प्लस थ्री की अगर अपन बात करें तो थ्री डी वन कॉन्फ़िगरेशन, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर स्टूडेंट कितना आएगा, वन। यहाँ पर थ्री डी फोर कॉन्फ़िगरेशन, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे स्टूडेंट, चार। तो टू पॉइंट एट फोर जो है वो निकल प्लस टू, तो आंसर आपका कौन सा जाएगा, सेकंड। बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन स्टूडेंट्स रिपीट हुआ है। तो इस पैटर्न पर क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, जिसमें आपको पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, है ना, number of unpaired electron, configuration, इस टाइप के क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। Which one of the following ion exhibit DD transition and paramagnetism as well? तो डीडी ट्रांजिशन, डीडी ट्रांजिशन की बात भी कर रहा है स्टूडेंट, और आप जानते हो इसके अंदर पैरामैग्नेटिज्म की बात कर रहा है। तो पहली बात तो ये स्टूडेंट कि डीडी ट्रांजिशन के लिए, ठीक है ना, डीडी ट्रांजिशन के लिए कॉन्फ़िगरेशन आपका D1 से D9 तो होना ही चाहिए, ठीक है। अपने को MnO4 minus के बारे में बात कर रखी है स्टूडेंट। MnO4 minus के अंदर ये इसका नाम क्या है, परमैंगनेट, और इस परमैंगनेट के अंदर Mn का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है स्टूडेंट, प्लस सेवन। प्लस सेवन का मतलब कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, आर्गन थ्री डी जीरो। इसका मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना हो गया इसके अंदर स्टूडेंट्स, जीरो हो गया। तो ये तो डायमैग्नेटिक स्पीसीज होगा, तो ये तो आंसर अपना होगा नहीं। अगर अपन बात करें MnO4 minus two के बारे में, तो MnO4 minus two के बारे में अगर अपन स्टूडेंट बात करें, नाम क्या है इसका, मैग्नेट, और इसके अंदर Mn का ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, प्लस सिक्स। तो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, argon three D one, unpaired electron यहाँ पर स्टूडेंट प्रेजेंट है, इसका मतलब ये क्या होगा, पैरामैग्नेटिक होगा। तो पैरामैग्नेटिक भी हो गया और ये कलर्ड भी होता है स्टूडेंट, कलर्ड भी होता है। मैग्नेट जो है वो कलर्ड होता है, है ना, तो मैग्नेट कलर्ड भी है, साथ में पैरामैग्नेटिक भी है, तो ये अपना आंसर हो गया। अच्छा, कलर्ड प्रॉपर्टी का कारण क्या होगा स्टूडेंट, यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो डीडी ट्रांजिशन के कारण ही यहाँ पर कलर को अपन एक्सप्लेन करते हैं। जबकि परमैग्नेट जो पर्पल कलर का होता है उसमें अपन अनपेड इलेक्ट्रॉन तो है नहीं, डीडी ट्रांजिशन तो होगा नहीं, इसके अंदर कलर की बात करते हैं अपन चार्ज ट्रांसफर के द्वारा, ठीक है। इसमें ligand to metal charge transfer के कारण कलर आता है, हालाँकि कलर तो है बट डीडी ट्रांजिशन के कारण नहीं है। इसी प्रकार से स्टूडेंट डाइक्रोमेट जो है वो ऑरेंज रेड होता है, ऑरेंज रेड होता है बट डाइक्रोमेट के अंदर स्टूडेंट इसके अंदर क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सा आ रहा है बोलो, प्लस सिक्स, जिसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना आएगा जीरो, क्योंकि डी जीरो कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर है। तो अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो है तो पैरामैग्नेटिज्म आपको नहीं मिल रही है, तो आंसर तो आपका नहीं हो सकता। हालाँकि कंपाउंड कलर्ड है, ऑरेंज रेड कलर का होगा, ये भी एलएमसीटी के कारण कलर्ड प्रॉपर्टी शो करता है। क्रोमेट के बारे में स्टूडेंट अपन बात करें तो येलो कलर का होता है, ये कलर्ड तो है बट वो कलर जो डीडी ट्रांजिशन के कारण नहीं आता है। अगेन क्रोमेट के अंदर आप ये कह सकते हो कि यहाँ पर प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट है, ठीक है, और प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है, इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना आएगा बोलो जीरो, तो ये डायमैग्नेटिक भी है, तो ये आंसर भी अपना नहीं होगा। तो student paramagnetism as well as DD transition show करने वाला अपने पास कौन हो गया है, मैग्नेट। नेक्स्ट देखो, the calculated spin only magnetic moment of Cr plus two ion is. Student आप इस चीज को आप नोट कर सकते हैं कि मैग्नेटिक मोमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो बहुत ज्यादा तरीके से पूछा जाता है। अगेन क्वेश्चन 2020 के अंदर ये रिपीट हो गया, जिसके अंदर आपको Cr plus two का मैग्नेटिक मोमेंट पूछा है। स्टूडेंट Cr plus two है ना, क्रोमियम का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है स्टूडेंट थ्री डी फाइव, ये कॉन्फ़िगरेशन भी काफी इंपॉर्टेंट है। आर्गन का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, क्रोमियम का three D five four S one, दो इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दिए तो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन क्या आएगा थ्री डी फोर, और अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हो गए स्टूडेंट चार। अपन इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करेंगे या फिर पहले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया है उसे आप कैलकुलेट करोगे तो 4.90 बोर मैग्नेटॉन वैल्यू आएगी, तो आंसर कौन सा होगा 4 होगा। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर अपन 5 की बात करने जा रहे हैं, NEET ट्वेंटी ये 13 में क्वेश्चन आया था। ये question student KMnO4 KMnO4 can be prepared from K2MnO4 as per the reaction. Student dicro है ना, परमैंगनेट, पोटेशियम परमैंगनेट और अपने पास पोटेशियम डाइक्रोमेट सिलेबस के कंपाउंड्स हैं, ठीक है। तो पोटेशियम परमैंगनेट का फॉर्मेशन आपने पढ़ा होगा, पायरोलूसाइट से अपन मैग्नेट बनाते हैं स्टूडेंट, और मैग्नेट से अपन क्या बनाते हैं परमैंगनेट, ठीक है ना। ये एक प्रकार से बनाने के मेथड आपने पढ़े होंगे। तो मैग्नेट से परमैंगनेट बनाने के बहुत सारे मेथड होते हैं, ठीक है। केमिकल ऑक्सीडेशन आप करवा सकते हो, इसके साथ ही एक ये रिएक्शन भी है, ठीक है ना, मैग्नेट से परमैंगनेट बनाने की। तो स्टूडेंट इस रिएक्शन के अंदर आपको एक चीज ध्यान रखना है कि ये यहाँ पर अपने को इक्विलिब्रियम शो कर रखा है और आपको ये पूछा है कि the reaction can go to completion by removing OH minus. तो आप जानते हो स्टूडेंट, अगर अपन प्रोडक्ट को हटाएँगे तो ली चैटलियर प्रिंसिपल अपन जानते हैं कि प्रोडक्ट को अगर अपन हटाएंगे, है ना, तो अल्फा बढ़ेगा या रेट ऑफ, uh, फॉरवर्ड रिएक्शन जो है वो एक प्रकार से बढ़ेगी, तो रिएक्शन प्रोग्रेसिव होगी और कंप्लीशन की ओर जाएगी। तो OH माइनस को हटाने के लिए स्टूडेंट काम में तो अपन ले सकते हैं क्या, ये बेस हो गया एक तरीके से, तो अपन एसिड काम में ले सकते हैं। तो पहली बात तो ये कि ये KOH तो आंसर अपना होगा नहीं। अब अपन CO2, HCl और SO2 की अगर अपन बात करें तो स्टूडेंट HCl और SO2 के अंदर रिड्यूसिंग नेचर भी है, ठीक है ना, इन दोनों के अंदर ये क्या है, रिड्यूसिंग नेचर है, और रिड्यूसिंग नेचर है तो ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, ये परमैंगनेट को रिड्यूस कर सकते हैं, इसलिए अपन SO2 और HCl को तो अपन लेंगे नहीं। CO2 की अगर अपन बात करें तो स्टूडेंट CO2 जो है वो इस टाइप से वर्क नहीं कर पाएगा ऑक्सीडाइजिंग रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। तो यहाँ पर CO2 को अगर आपने ले लिया है, ठीक है, तो वो OH माइनस के साथ में कार्बोनेट बना देगा और वाटर बना देगा। तो आप ये कह सकते हो कि OH माइनस को हटाने के लिए CO2 Best है। SO2 और HCl को अपन इसलिए काम में नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि ये रिड्यूसिंग एजेंट का भी काम करते हैं, तो MnO4 के साथ में एक प्रकार से प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे और KOH को अपन वैसे नहीं लेंगे। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, जिसमें अपन इक्विलिब्रियम का भी थोड़ा सा एप्लीकेशन इसमें यूज हो रहा है, ठीक है। तो आंसर इसमें कौन सा होगा स्टूडेंट्स, फर्स्ट। चलो जी नेक्स्ट पे चलते हैं। The reaction of aqueous KMnO4 with H2O2 in acidic condition gives. ये वाला क्वेश्चन जो है, पहली बात तो देखो स्टूडेंट KMnO4 अपने सिलेबस का पॉइंट है, तो इसकी कुछ रिएक्शंस आपको ध्यान होनी चाहिए। जैसे इसका थर्मल डिकम्पोजिशन करने पर क्या होगा, ऑक्सीजन बनती है। KMnO4 oxidising agent का काम करता है एसिडिक मीडियम के अंदर, तो वहां के बारे में थोड़ी पता, बातें पता होनी चाहिए। H2O2 student अपने हाइड्रोजन वाले टॉपिक के अंदर भी डिटेल में थोड़ा डिस्कस किया गया है, तो इन दोनों की रिएक्शन का आपको थोड़ा आइडिया होना चाहिए। KMnO4 जो है वो एसिडिक मीडियम के अंदर, एसिडिक मीडियम के अंदर H2O2 के साथ में जब रिएक्शन करता है तो स्टूडेंट एक तो यहाँ पर प्रोडक्ट बनता है K2SO4, एक स्टूडेंट प्रोडक्ट बनता है MnSO4, एक यहाँ पर बाई प्रोडक्ट बनता है H2O और एक यहाँ पर प्रोडक्ट बनता है O2। तो स्टूडेंट रिएक्शन के अकॉर्डिंग अपन देख, देखें तो आंसर इसमें कौन सा जाएगा, सेकंड, कि Mn तो रिड्यूस होगा प्लस टू के अंदर एसिडिक मीडियम के अंदर, है ना, और देखो एसिडिक मीडियम के अंदर प्लस टू में रिड्यूस होगा तो ये आंसर तो अपने हो ही नहीं सकते, ठीक है। अब प्लस टू के अंदर आपको पता है कि O3 बनता नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर जो है वो H2O2 का जब, अ, ऑक्सीडेशन होगा, ठीक है ना, तो क्या बनेगा यहाँ पर O2। तो आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करने जा रहे हैं students, an aqueous solution of potassium dichromate react with H2S gas in acidic condition to give a green product. देखो स्टूडेंट ये डाइक्रोमेट परमैंगनेट पर क्वेश्चन, इसका मतलब आपको ढंग से एक बार तैयारी आपकी होनी चाहिए। अगर बाय the way कोई आप पोर्शन इसमें क्वेश्चन नहीं कर पा रहे हो तो आपको ये एक बार वापस से थोड़ा रिवाइज जरूर करना चाहिए। समय तो कम है वैसे, लेकिन फिर भी आप इन चीजों को वापस देखना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्टूडेंट पोटेशियम डाइक्रोमेट आप जानते हो, पोटेशियम डाइक्रोमेट जो है वो एसिडिक मीडियम के अंदर, एसिडिक मीडियम के अंदर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है, ठीक है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है। अगर कोई सामने रिड्यूसिंग एजेंट है तो ये रिएक्शन किस टाइप से होती है, ये देखो यहाँ पर स्टूडेंट, एक तो K2SO4, Cr2SO4 का होल थ्राइस और यहाँ पर स्टूडेंट्स वाटर मॉलिक्यूल और कुछ नेसेंट ऑक्सीजन बनती है। ये हाफ रिएक्शन लिखी है स्टूडेंट्स मैंने। अगर कोई रिड्यूसिंग एजेंट है, रिड्यूस हो सकता है, है ना, रिड्यूसिंग एजेंट साथ में है, तो ये इस टाइप से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है और ऐसे नेसेंट ऑक्सीजन अवेलेबल करवाता है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि अगर पोटेशियम डाइक्रोमेट जो एसिडिक मीडियम में ऑक्सीडाइजिंग एक्शन शो करता है तो ये किसमें रिड्यूस होता है student, C R two S O four का होल थ्राइस के अंदर, और इसका कलर होता है स्टूडेंट ग्रीन, ठीक है। तो इसके अंदर आंसर अपना कौन सा टिक करेंगे अपन, C R two S O four का होल थ्राइस। आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट्स इसमें, फर्स्ट। नेक्स्ट अपन आगे बढ़ते हैं students, which one of the following statement is correct when SO2 is passed through acidified K2Cr2O7? Again similar type का क्वेश्चन पूछा गया है स्टूडेंट 2016 के अंदर। पोटेशियम डाइक्रोमेट है, ठीक है ना, पोटेशियम डाइक्रोमेट स्टूडेंट केवल और केवल एसिडिक मीडियम में ही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है और इसमें लिखा भी है एसिडिफाइड K2Cr2O7। तो स्टूडेंट आपको पता है कि ये H2SO4, ठीक है, ये एसिडिक मीडियम के अंदर पोटेशियम डाइक्रोमेट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करेगा और ये SO2 को एक प्रकार से क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज करेगा। तो ऑक्सीडाइज करेगा तो ये एक प्रकार से डाइक्रोमेट जो खुद किसमें रिड्यूस होगा, अभी अभी अपने रिएक्शन देखी है, SO2 को तो ऑक्सीडाइज करेगा, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया और ये यहाँ पर क्या हो गया, रिड्यूसिंग एजेंट, और रिड्यूसिंग एजेंट खुद का क्या होता है, ऑक्सीडेशन। तो SO2 reduce हुआ या ऑक्सीडाइज होगा, ये ऑक्सीडाइज होगा। तो सॉल्यूशन is डीकलराइज, ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया स्टूडेंट, क्यों? क्योंकि आपको पता है कि पोटेशियम डाइक्रोमेट अपना ऑक्सीडाइजिंग एक्शन करता है तो यहाँ पर ये खुद रिड्यूस होगा और कंपाउंड कौन सा बनेगा, ये वाला बनेगा जिसका कोई कलर होता है ग्रीन, तो सॉल्यूशन है ना स्टिल रिमेन कलराइज्ड। यहाँ पर student green C R two S O four whole thrice is formed, ये बात एकदम सही है student. The solution turns blue, blue turn नहीं होगा, ऑरेंज रेड से एक इसमें कन्वर्ट होगा ग्रीन के अंदर। तो आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट इसमें, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं students. The magnet and permanganate ions are tetrahedral. तो स्टूडेंट मैग्नेट आयन और परमैंगनेट आयन जो है M N O four minus और M N O four minus two. Bonding का पॉइंट है स्टूडेंट्स, इसके अंदर double bond oxygen, double bond oxygen, double bond oxygen और सिंगल बॉन्ड। और अगर अपन बात करें यहाँ पर एम है ना मैग्नेट की, तो मैग्नेट के अंदर student double bond oxygen, double bond oxygen, minus oxygen, minus oxygen, इन दोनों में पाई बॉन्ड जो प्रेजेंट है स्टूडेंट, ये पाई बॉन्ड कौन से होंगे, पी पाई डी पाई होंगे। उसमें डी ऑर्बिटल तो किसके होंगे, मैग्नीज के, और पी ऑर्बिटल किसका होगा, ऑक्सीजन का। तो बॉन्डिंग से रिलेटेड बात पूछी है, The pi bonding involve overlap to p orbital of oxygen with p orbital of manganese. तो देखो इसके अंदर पाई बॉन्ड के अंदर मैग्नीज का भी पी ऑर्बिटल और ऑक्सीजन का भी पी ऑर्बिटल बता रखा है, तो ये स्टेटमेंट गलत होगा। The pi bonding involve overlap of d orbital of oxygen, oxygen के पास में डी ऑर्बिटल यूटिलाइज नहीं होगा। The pi bonding involve overlap of p orbital of oxygen and d orbital of manganese, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। There is no pi bonding, ये स्टेटमेंट तो गलत हो ही गया स्टूडेंट। आंसर कौन सा होगा? थर्ड। अगला क्वेश्चन स्टूडेंट अपने को दे रखा है, आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। कई बार ऐसे क्वेश्चन के अंदर स्टूडेंट इनकरेक्ट करेक्ट के अंदर पढ़ने में सिली मिस्टेक कर देते हैं, क्योंकि पेपर थोड़ा जल्दबाजी में अपन करते हैं, तो इस टाइप का कोई सिली मिस्टेक नहीं हो। एक आध क्वेश्चन कई स्टूडेंट बोलते हैं भाई कि इनकरेक्ट था और मैंने करेक्ट के हिसाब से सोच लिया ऐसे। तो देखो इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है तो आप ये बताओ, interstitial compound are those that are formed when small atoms like hydrogen, carbon, nitrogen trapped inside the crystal lattice of metal. तो डी ब्लॉक के अंदर जो कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज अपन पढ़ते हैं स्टूडेंट्स में बहुत सारी प्रॉपर्टीज आपने पढ़ी है, complex formation, coloured property, paramagnetism, interstitial compound, catalytic property, है ना, non stoichiometric compound formation, alloy formation. उनमें इंटरस्टिशियल कंपाउंड फॉर्मेशन पर जब भी क्वेश्चन आता है तो थोड़ा स्टूडेंट ध्यान रखना इस पॉइंट पर। इंटरस्टिशियल कंपाउंड क्या होते हैं? डी ब्लॉक मेटल के जो क्रिस्टल के अंदर इंटरस्टिशियल स्पेस होता है उसमें छोटे non metals like hydrogen, carbon, nitrogen, boron अगर ये आ जाते हैं तो कंपाउंड क्या होता है? इंटरस्टिशियल। तो ये तो डेफिनेशन वाला ही पॉइंट है जो करेक्ट है, ठीक है ना। ऐसे कंपाउंड्स का मेल्टिंग पॉइंट मेटल की तुलना में बढ़ जाता है, ठीक है, मेलेबिलिटी घट जाती है। ये कंपाउंड ना तो आयोनिक होते हैं, ना ही कोवलेंट होते हैं, नॉन स्टोइकियोमेट्रिक होते हैं। तो ये थोड़ा इसके बारे में आप ध्यान दें, कभी क्वेश्चन आ जाए तो, जैसे 2020 में आया ही है। The oxidation state of chromium in CrO4 minus two, student CrO4 minus two के अंदर क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सा हुआ? प्लस सिक्स हुआ। और Cr2O7 minus two की बात करें, देखो CrO4 minus two की अगर अपन बात करें तो double bond oxygen, double bond oxygen, minus oxygen, minus oxygen, तो यहाँ पर प्लस सिक्स में। और Cr2O7 minus two की बात करें स्टूडेंट, एनसीईआरटी में इसकी स्ट्रक्चर भी दे रखी है, इंपॉर्टेंट है। टर्मिनल जो बॉन्ड लेंथ है वो बराबर होगी क्योंकि रेजोनेंस होगा स्टूडेंट यहाँ पर, और ये वाली बॉन्ड लेंथ जो है वो इस बॉन्ड लेंथ से क्या होगी, अलग। ये तो रेजोनेंस के कारण क्या होगी, सिमिलर होगी, और ये जो है वो यहाँ की बॉन्ड लेंथ 1.6 है और यहाँ पर 1.7 एंगस्ट्रम है, डिसिमिलर बॉन्ड लेंथ मिलती है स्टूडेंट इसके अंदर। आपको तो ऑक्सीडेशन स्टेट से मतलब है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर भी कौन सी है, प्लस सिक्स, बट यहाँ लिखा है not same. तब एग्जैक्टली क्या होता है, सेम। इसका मतलब ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट होगा, तो आपका आंसर तो ये हो गया। फिर भी अपन चेक कर लेते हैं बाकी ऑप्शंस कि वो करेक्ट होने चाहिए। C R plus two is stronger reducing agent, As compare to F E plus two in water, बिल्कुल करेक्ट बात है स्टूडेंट। यहाँ पर सी आर प्लस टू जो है वो एफ ई प्लस टू है, तो both are reducing agent, both are reducing agent, but इनमें भी स्ट्रॉन्ग कौन सा होता है, C R plus two strong reducing agent होता है। तो ये बात बिल्कुल करेक्ट है। The transition metal and their compounds are known for their catalytic activity. तो ट्रांजिशन मेटल्स की एक कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी होती है स्टूडेंट, कैटालिटिक प्रॉपर्टी शो करना। उसके दो कारण अपन मेनली बोलते हैं, एक तो फ्री वैलेंसीज का होना और दूसरा अपन बोलते हैं वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट का होना। क्या यही कारण आगे बोल रखा है क्या? Due to due to their ability to adopt multiple oxidation state, बिल्कुल वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट कारण होता है। एंड टू फॉर्म कॉम्प्लेक्सेज, बिल्कुल ये मैकेनिज्म इसी कारण से पार्टिसिपेट कर पाता है। बहुत सारी ऐसी रिएक्शंस हैं जिसमें डी ब्लॉक का जो मेटल है या उसका कोई कंपाउंड है वो अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज कर पाने के कारण वो मैकेनिज्म में पार्टिसिपेट करता है, रिएक्शन में इंटरमीडिएट चेंज कर देता है या एक्टिवेशन एनर्जी चेंज कर देता है या रिएक्शन का पाथ चेंज कर देता है। कुल मिलाकर बात यह है कि रेट ऑफ रिएक्शन को अफेक्ट कर देता है। तो आंसर स्टूडेंट्स में कौन सा होगा? इनकरेक्ट पूछा था अपने को, सेकंड। नेक्स्ट देखो, the pair of compound that can exist together is. तो स्टूडेंट इसके अंदर एग्जिस्ट टुगेदर का मतलब हो गया कि वो आपस में रिएक्शन नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो देखो वैसे ये जो अपने को कंपाउंड दे रखे हैं S N C L two बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता है, क्योंकि कार्बन फैमिली की अपन बात करें तो जी, एस एन और पी बी, ठीक है, इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण प्लस टू की स्टेबिलिटी नीचे जाने पर बढ़ती है, ठीक है ना, स्टेबिलिटी की मैं बात कर रहा हूं, और प्लस फोर की स्टेबिलिटी जो है वो घटती है, ठीक है। इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण हायर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी घटती है और लोअर की स्टेबिलिटी बढ़ती है। अगर अपन इनकी बात करें तो ये हायर ज़्यादा स्टेबल होगी, बट बॉटम एलिमेंट के अंदर लोअर ज़्यादा स्टेबल होगी, तो इसकी रिड्यूस होने की टेंडेंसी होगा, इसलिए तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है पीबी प्लस फोर, और इनके ऑक्सीडाइज होने की टेंडेंसी होगी तो ये रिड्यूसिंग एजेंट। तो पहली बात तो ये कि एस एन प्लस टू एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है। लेकिन स्टूडेंट S N plus two के बारे में आप ये भी ध्यान रखें कि कुछ मेटल्स ऐसी होती है जिनको, जिनके कंपाउंड्स को ये डायरेक्ट मेटल के अंदर रिड्यूस कर देती है। स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, ये बात तो खैर समझ में आएगी अपने को, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, बट ये एजी, एचजी, बीआई इनके कुछ कंपाउंड्स को डायरेक्ट मेटल के अंदर रिड्यूस कर देती है। जैसे for example S N C L two reducing agent है और इतना अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है कि H G C L two को किसके अंदर रिड्यूस कर देगा, एच जी के अंदर। तो मतलब ये साथ में कंपाउंड एग्जिस्ट नहीं कर सकते। बात क्लियर है क्या? तो ये तो आंसर होगा नहीं। अगर अपन फोर्थ ऑप्शन की स्टूडेंट बात करें, तो फोर्थ ऑप्शन में अपने को दे रखा है स्टूडेंट Fe plus three. अभी अभी पिछले वाले क्वेश्चन में अपने देखा था कि Fe plus two जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जैक्टली क्या है कि आई माइनस जो है वो स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होता है Fe plus two से, तो ये Fe plus three को Fe plus two के अंदर रिड्यूस कर देगा, तो ये साथ में नहीं रह पाएंगे, रेडॉक्स रिएक्शन हो जाएगी। अगर अपन स्टूडेंट बात करें यहाँ पर S N C L two की, तो एस एन है ना, एस एन प्लस टू जो है वो Fe plus two की तुलना में एस एन प्लस टू भी स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ठीक है। तो अगर ये प्लस थ्री में बैठा है तो ये प्लस टू के अंदर इसको रिड्यूस कर देगा, S N C L two जो है वो Fe plus three को Fe plus two के अंदर रिड्यूस कर देगा, तो कहने का मतलब ये दोनों एग्जिस्ट नहीं कर पाएंगे। और यहां पर S N plus two reducing agent है और ये भी रिड्यूसिंग एजेंट है, बट ये स्ट्रॉन्ग है इसलिए ये दोनों साथ में रह जाएंगे। बात क्लियर है क्या? तो कौन एग्जिस्ट कर जाएंगे साथ में स्टूडेंट? आंसर कौन सा होगा? Third. Which among the following not a coloured compound? तो स्टूडेंट कलर्ड कंपाउंड का क्वेश्चन है, तो आपको थोड़ा आइडिया मैं दे देता हूं एक बार। कलर्ड प्रॉपर्टी जो है वो कई कारण से अपन एनसीईआरटी के अंदर पढ़ पाते हैं। एक आपने सॉलिड स्टेट के अंदर डिफेक्ट पढ़ा है आपने, तो डिफेक्ट से रिलेटेड डिस्कशन के अंदर कलर्ड प्रॉपर्टी एक्सप्लेन होती है। एक डाइक्रोमेट परमैंगनेट है ना, क्रोमिल क्लोराइड हुआ, ठीक है, magnet permanganate chromate dichromate chromyl chloride वगैरह, सी आर ओ फाइव वगैरह, इन कंपाउंड्स के अंदर कलर को अपन चार्ज ट्रांसफर से रिलेटेड डिस्कशन से अपन समझाते हैं। आप पी ब्लॉक में होमोल्यूमो ट्रांजिशन से भी आप जो है हेलोजन्स के अंदर कलर समझाते हैं। और डी ब्लॉक के कंपाउंड्स में और मेनली कॉम्प्लेक्सेस की अगर अपन बात करें तो डी डी ट्रांजिशन जो है वो एक इंपॉर्टेंट और जनरल कोज है डी ब्लॉक कंपाउंड्स के अंदर कलर्ड प्रॉपर्टी को समझाने का। लेकिन स्टूडेंट डी डी ट्रांजिशन के लिए कुछ कंडीशंस होती है, कंडीशंस फॉर डी डी ट्रांजिशन कुछ कंडीशंस होती है। एक कंडीशन तो ये कि स्टूडेंट डी वन से डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन होना चाहिए, एक लिगेंड प्रेजेंट होना चाहिए। स्टूडेंट लिगेंड प्रेजेंट होगा तभी तो स्प्लिटिंग होगी, स्प्लिटिंग होगी तो डिजनरेसी टूटेगी, तभी तो इलेक्ट्रॉन के ट्रांजिशन में एब्जॉर्प्शन होगा रेडिएशन का। लिगेंड भी होना चाहिए, अनपेड इलेक्ट्रॉन भी होना चाहिए। लेकिन अपन ये थोड़ा आसपास का डिस्कशन कर रहे हैं स्टूडेंट, बाकी इस क्वेश्चन को करना तो बहुत आसान है। अनपेड इलेक्ट्रॉन आपको किस में एब्सेंट मिल रहा है, क्योंकि डीडी ट्रांजिशन के कारण। चलो अब ये क्वेश्चन के अंदर अपने को कलर्ड कंपाउंड के बाद तो डाइक्रोमेट के अंदर कलर, कलर्ड प्रॉपर्टी आती है स्टूडेंट एलएमसीटी के कारण, ligand to metal charge transfer orange red होता है।
केएमएनओ फोर के अंदर student ligand to metal charge transfer से अपन कलर को अपन समझाते हैं स्टूडेंट, है ना। और इसके अंदर आप जानते हो कि ये कलर जो किस कारण से है, ठीक है ना। ये जो है वो एक प्रकार से पर्पल कलर और ये अपने एलएमसीटी के कारण। T I C, C L three के अंदर अपन बात करें स्टूडेंट तो टी आई प्लस थ्री है, इसके अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है और इसके अंदर अपन कलर जो है ये वॉयलेट कलर का कंपाउंड होता है स्टूडेंट, और इसमें अपन डी डी ट्रांजिशन से अपन समझाते हैं, D D transition. T I C L four की बात करें स्टूडेंट अपन तो टाइटेनियम प्लस फोर जो है उसके अंदर argon three D zero configuration है और थ्री डी जीरो है, इसका मतलब अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो डी डी ट्रांजिशन यहाँ पर नहीं होगा और डी डी ट्रांजिशन नहीं होगा तो ये मोस्ट एक्सपेक्टेड कलरलेस कंपाउंड अपने लिए कौन सा है, T I C L four, unpaired electron absent है इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है student, H G C L two I two both when dissolved in water containing I minus ions pair of species formed as. Student अगर अपन बात करें कि आई टू है और एच जी सी एल टू है, ठीक है, अगर अपन इनको डिजोल्व कर रहे हैं आई माइनस की प्रेजेंस के अंदर, ठीक है ना, सॉल्यूशन में आई माइनस प्रेजेंट है, तो स्टूडेंट यहां पर अपन ये कह सकते हैं कि आई टू जो है वो आई माइनस की प्रेजेंस में आपको पता है पॉलीहेलाइड बनाएगा, कौन सा पॉलीहेलाइड बनाएगा स्टूडेंट, कौन सा, आई थ्री माइनस। आयोडीन के वैकेंट ऑर्बिटल के अंदर ये स्टूडेंट लोन पेयर दे देगा, सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन थे तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि तीन लोन पेयर है, S P three D hybridization होगा और लीनियर इसकी ज्योमेट्री होगी, क्योंकि पूछी जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। तो आयोडीन तो आई माइनस के साथ में क्या बनाएगा, आई थ्री माइनस, और आई माइनस की प्रेजेंट में जो अपन एच जी आई टू इसका सॉल्ट बनेगा वो और एक्सेस ऑफ आई माइनस की प्रेजेंस में आपको पता है कि ये कोऑर्डिनेट एंटिटी बनाएगा कोऑर्डिनेशन नंबर चार के अंदर H G I four minus two. तो आंसर आपका इसमें कौन सा हो गया student, H G I four minus two और आई थ्री माइनस, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number fourteen, identify the incorrect statement from the following. twenty twenty का क्वेश्चन है, ट्वेंटी टू का, इसमें आपको इनकरेक्ट पूछा है, तो इनकरेक्ट पूछा है तो student all the five four D orbitals have shape similar to the relatively three D orbitals. तो स्टूडेंट फोर डी के ऑर्बिटल जो है, ठीक है, वही ऑर्बिटल के नाम फाइव डी के होंगे। जैसे मान लो यहाँ पर थ्री डी एक्स वाई है तो यहाँ पर फोर डी एक्स वाई होगा। तो रिलेटिवली अपन बात करें तो शेप तो सेम ही होगी, डी एक्स वाई चाहे थर्ड सेल के लिए हो चाहे फोर्थ सेल के लिए हो।
तो ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है, ये तो स्टेटमेंट करेक्ट है। In an atom all the five three D orbitals are equal in energy in free state, बिल्कुल स्टूडेंट थ्री डी के सारे ऑर्बिटल्स जो है वो डिजनरेट होते हैं तो एनर्जी में सेम होंगे, तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट हो गया। The shape of D X Y Y Z and X Z similar होती है, तो बिल्कुल ये तो अपन कह सकते हैं कि बिटवीन the lobe orbitals होंगे, ठीक है। बट आगे वाला स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, D X square minus Y square और D Z square are similar, ये सिमिलर नहीं है, ये तो टेट्रालोब्ड है, ये बाइलोब्ड है, तो ये सिमिलर नहीं है, तो ये स्टेटमेंट अपना इनकरेक्ट हो चुका है भाई, मतलब आंसर हो चुका है अपना। आंसर कौन सा होगा इसके अंदर, थर्ड। एक बार ये भी चेक कर लेते हैं अपन, D X square minus Y square, तो स्टूडेंट इस टाइप से एक्स और वाई के अलोंग एक प्रकार से लोब्स होंगे, और डी जेड स्क्वायर के अंदर आप जानते हो जेड एक्सिस के अलोंग और एक्स वाई में एक रिंग होती है। All the five 5d orbitals are different in size when compared to the res-, respective 4d orbitals. Size के मामले में डिफरेंट होंगे ये बोल रहा है, तो बोलो भी साइज के मामले में तो डिफरेंट ही होंगे। एन का मान अगर बढ़ गया 4d और 5d, एन का मान प्रिंसिपल क्वांटम नंबर का मान बढ़ गया तो साइज तो बढ़ेगी, ठीक है ना। तो आप ये डिफरेंट लिखा हुआ है तो ये बात करेक्ट हो गई, तो इनकरेक्ट के लिए आंसर कौन सा जाएगा, थर्ड। क्वेश्चन नंबर 15 के बारे में बात करते हैं students. C R plus two is oxidising agent, बिल्कुल गलत बात हो गई, पढ़ते अपने को गलत समझ में आ गया, क्योंकि अपन जानते हैं अभी क्वेश्चन आया था अपना C R plus two, F E plus two, T I plus two, ये क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट है, तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया। Scandium plus three compound are repelled by the applied magnetic field, तो स्टूडेंट स्कैंडियम प्लस थ्री की अगर अपन बात करें तो argon three D zero, unpaired electron zero होगा, डायमैग्नेटिक होगा, और diamagnetic species are slightly repelled in the external magnetic field, so this statement is correct. तो अपने को इस टाइप का स्टेटमेंट कहाँ मिलेगा, देखो statement first is incorrect and statement second is correct, तो आंसर कौन सा होगा, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं student. Because of lanthanide contraction which of the following pair of element have nearly same atomic radii. तो लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन का बटर ये है कि डी ब्लॉक के अंदर थर्ड या थर्ड बी ग्रुप की बात करें तो यहाँ पर तो लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन है नहीं, साइज की अगर अपन बात करें तो लगातार बढ़ती है। लेकिन ग्रुप नंबर 4 टू 12 अगर अपन बात करें तो थ्री डी से फोर डी तो साइज बढ़ती है, ठीक है ना, लेकिन फोर डी से फाइव साइज जो है वो ऑलमोस्ट क्या रहती है, similar due to lanthanide contraction. तो फोर डी और फाइव डी के करस्पॉन्डिंग एलिमेंट की साइज ऑलमोस्ट सेम होती है। तो स्टूडेंट इसके अंदर देखो टाइटेनियम जर्कोनियम, तो टाइटेनियम जर्कोनियम की बात करें तो ये थ्री डी फोर डी हुआ, तो फोर डी और फाइव डी के रेस्पेक्टिव एलिमेंट ये है, ठीक है।
एक ही ग्रुप के ये फोर डी का है और ये फाइव डी का है, तो एक ही ग्रुप के फोर डी और फाइव डी की साइज ऑलमोस्ट सेम होना लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन का रिजल्ट है स्टूडेंट्स। तो आंसर कौन सा जाएगा इसमें? Four. Which one of the following statement related to lanthanide is incorrect? Lanthanide elements के लिए अगर अपन बात करें स्टूडेंट तो ये एलिमेंट है। देखो ये जो एलिमेंट्स हैं ये लेंथेनाइड एलिमेंट्स हैं। लेफ्ट टू राइट यदि अपन जाते हैं स्टूडेंट तो आपको पता है कि जेड इफेक्टिव इंक्रीज होगा। जेड इफेक्टिव इंक्रीज होने से आईपी जो है वो बढ़ेगा और आईपी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल अपन basic nature of oxide and basic nature of oxide and hydroxide अपन बताते हैं। तो बेसिकली लेफ्ट टू राइट जाने पर आईपी बढ़ेगा तो बेसिक नेचर घटेगा, तो बेसिक नेचर घटने के बारे में बात कर रहा है स्टूडेंट, तो ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है। पूछा गया आपको incorrect. All the lanthanide are much more reactive than aluminium. तो स्टूडेंट एल्यूमिनियम तो बहुत ज्यादा रिएक्टिव होता है, ठीक है, एल्यूमिनियम काफी ज्यादा रिएक्टिव होता है लेंथेनाइड एलिमेंट्स की तुलना में, तो एल्यूमिनियम जो है वो ज्यादा रिएक्टिव होता है। इसमें लेंथेनॉन्स को एक प्रकार से ज्यादा रिएक्टिव बोल रखा है, तो ये स्टेटमेंट अपना इनकरेक्ट हो गया, यानी आंसर हो गया। फिर भी एक बार पढ़ लेते हैं अपन next. C plus four solution are widely used as oxidising agent in volumetric analysis. तो स्टूडेंट बिल्कुल करेक्ट बात है। अगर अपन बात करें स्टूडेंट्स कि लेंथेनाइडों के अंदर अपन सीरियम की बात करें तो है ना, इसके अंदर प्लस थ्री के अंदर कॉन्फ़िगरेशन जो है वो फोर एफ वन आता है और प्लस फोर के अंदर जो है वो फोर एफ जीरो आता है। बट इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की वैल्यू से अपन कह सकते हैं कि यहाँ पर सी प्लस फोर और प्लस थ्री में ज्यादा स्टेबल कौन होगा? स्टेबिलिटी की अगर अपन बात करें तो प्लस थ्री, इसका मतलब इसके रिड्यूस होने की टेंडेंसी होती है, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ये बात करेक्ट है। Europium show plus two oxidation state. तो स्टूडेंट इस, इसके बारे में अपन बात करें तो लेंथेनाइडों के अंदर यूरोपियम 63 कॉन्फ़िगरेशन होता है four F seven five D zero six S two. ये स्टूडेंट प्लस थ्री तो खैर शो करता ही है फोर एफ सिक्स, लेकिन ये स्टूडेंट प्लस टू भी शो करता है क्योंकि इसका नेबर कॉन्फ़िगरेशन थोड़ा स्टेबल होता है इसलिए। हालांकि यूरोपियम प्लस टू और प्लस थ्री के अंदर ज्यादा स्टेबल कौन सा होता है, स्टेबिलिटी की अगर अपन बात करें तो प्लस थ्री। इसका मतलब अपने तो इतनी बात करनी है कि europium plus two oxidation state show करता है क्या, तो बिल्कुल यूरोपियम भी करता है, एक इटरबियम भी करता है भाई। तो साथ में मैं बताता हूँ, इसके अंदर यूरोपियम प्लस टू शो करता है, इटरबियम भी प्लस टू शो करता है, यहाँ पर फोर एफ सेवन है और यहाँ पर फोर एफ फोर्टीन कॉन्फ़िगरेशन आता है। हालांकि प्लस थ्री से कम स्टेबल होते हैं ये, ठीक है, प्लस थ्री से कम स्टेबल है, स्टेबिलिटी की बात कर रहा हूँ।
तो आंसर इसमें स्टूडेंट कौन सा हो गया अपना, ये वाला, जिसमें एल्यूमिनियम से भी ज्यादा रिएक्टिव बता रखा है किसको, लेंथेनॉन्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन है the incorrect statement among the following. ये 21 में क्वेश्चन आया है और इसमें आपको फिर से क्या पूछा है, इनकरेक्ट। तो स्टूडेंट ये आप समझ गए होंगे कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर इस टाइप के आप पेपर जब आएगा आपके पास तो मान के चलो 3 से 4 क्वेश्चन इस टाइप के इनकरेक्ट करेक्ट से रिलेटेड आपको मिलने हैं। तो most of trivalent lanthanide ions are colourless. तो स्टूडेंट अपन बात करें सीरियम प्लस थ्री से लेकर अभी मैंने पूरी सीरीज लिखी थी, ठीक है, तो यहां तक अगर अपन बात करें, ये तो लास्ट एलिमेंट हो गया, ये तो लास्ट एलिमेंट हो गया, इन सभी एलिमेंट्स के अंदर आप ये मान के चलो कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पहले बढ़ेंगे वन टू सेवन, बाद में घटेंगे, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इन सब के अंदर प्रेजेंट है, ये सारे के सारे जो है वो पैरामैग्नेटिक होंगे और एफ एफ ट्रांजिशन के कारण ये सारे के सारे क्या होंगे, कलर्ड होंगे। तो ये मोस्ट ऑफ ट्राइवेलेंट लेंथेनाइड्स को कलरलेस बोलना ये गलत हो गया, गलत हो गया, इसका मतलब अपना आंसर हो गया, ठीक है। तो बाकी स्टेटमेंट करेक्ट है क्या, चेक कर लेते हैं। Lanthanides are good conductor of heat and electricity. तो student lanthanide, all lanthanoids are metals, और आपको पता है कि metals are good conductor of electricity and heat, ठीक है। ये statement correct. Actinoids are highly reactive metals specially when finely divided. Obviously जब अपन किसी मेटल को फाइनली डिवाइड कर देंगे तो सरफेस एरिया बढ़ेगा, रिएक्टिविटी बढ़ेगी उसकी। Actinoid contraction is greater for element to element than lanthanide contraction. तो स्टूडेंट होता क्या है कि अगर अपन बात करें स्कैंडियम, इट्रियम, लेंथेनम, एक्टिनियम और टाइटेनियम, जर्कोनियम, हाफनियम और रदरफोर्डियम, ये अपने पास थर्ड ग्रुप है और ये अपने पास फोर्थ ग्रुप है। तो स्टूडेंट देखो यहाँ पर एटॉमिक नंबर 21 से 22, 39 से 40, 57 से 72 और 89 से 104। देखो यहां से यहां आप अगर आते हो स्टूडेंट तो 4F element के कारण जेड इफेक्टिव बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, जिसके कारण लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन डिटेल में बात करते हैं अपन। यहाँ पर 90 से लेकर 103 इलेक्ट्रॉन 5F में एंटर करेगा और 5F के कारण आपको पता है सिग्मा तो कमजोर होता है, तो जेड इफेक्टिव यहाँ पर भी बढ़ेगा। वैसे जेड इफेक्टिव क्या होता है स्टूडेंट? जेड इफेक्टिव होता है जेड माइनस सिग्मा। तो जेड तो यहाँ पर भी 14 यूनिट है और यहाँ पर भी 14 यूनिट, बट सिग्मा की अगर अपन बात करें तो 4F और 5F में ज्यादा वीक किसका होगा, 5F का, क्योंकि साइज काफी बड़ी है। साइज बड़ी होने के कारण, डिफ्यूज शेप के कारण रिपल्सिव इफेक्ट इसका काफी कम होगा। तो आप ये कह रहे हो सिग्मा ज्यादा कमजोर किसका है, 5F मतलब एक्टिनोइड्स का, इसका मतलब Z effective increase more due to actinide element as compare to lanthanide. तो ये बात तो आपकी करेक्ट है। तो पूछा इनकरेक्ट था, तो अपना आंसर कौन सा हो गया स्टूडेंट, फर्स्ट आंसर आपका हो गया, क्योंकि इसमें ट्राइवेलेंट मेटल्स को सबको कलरलेस बोल रखा है, जबकि मोस्ट ऑफ लेंथेनाइड, ठीक है ना, unpaired electron present F F transition के कारण कलर्ड प्रॉपर्टी शो करते हैं। Gadolinium has a low value of third ionization. तो स्टूडेंट गैडोलिनियम का कॉन्फ़िगरेशन क्या हो गया, four F seven five D one six S two, ठीक है। तो अगर ये थर्ड इलेक्ट्रॉन निकलेगा, अपन एक आईपी के बारे में बेसिक फंडा जानते हैं कि अगर आप किसी स्पीसीज, स्टेबल स्पीसीज से इलेक्ट्रॉन निकालते हो तो आईपी मोर देन एक्सपेक्टेड, और यदि इलेक्ट्रॉन निकलने से जो स्पीसीज मिलती है अगर वो स्टेबल होती है, है ना, तो आपको एफर्ट कम करना पड़ता है, मतलब आईपी लेस देन एक्सपेक्टेड। तो जो थर्ड इलेक्ट्रॉन स्टूडेंट निकलेगा, ठीक है ना, तो फोर एफ सेवन कॉन्फ़िगरेशन मिलेगा, और फोर एफ सेवन के अंदर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम है, तो एक्सचेंज एनर्जी का मान क्या होगा, ज्यादा होगा, और यही उसकी स्टेबिलिटी का कारण भी है। तो आप ये आंसर यहाँ पर टिक करोगे कि हाई एक्सचेंज एंथैल्पी के कारण थर्ड इलेक्ट्रॉन थोड़ा आसानी से निकलेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन निकलने से जो स्पीसीज मिल रही है वो थोड़ी स्टेबल मिल रही है। अगर किसी डायरेक्शन में अपन जा रहे हैं, स्टेबिलिटी मिल रही है, तो सामने से भी सपोर्ट मिलता है। चलो जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना 20, decrease in size from left to right in actinoid series. Actinide series ये है स्टूडेंट, ठीक है, ये सीरीज है एक्टिनॉइड। तो लेफ्ट टू राइट जाने पर साइज के बारे में बात करें तो बिल्कुल साइज लेफ्ट टू राइट जाने पर घटेगी और लगातार घटेगी, gradual, than that in lanthanide series due to. तो decrease in size from left to right in actinoid series is greater, इसका मतलब यही है स्टूडेंट, आप यहां से यहां जाओगे, ठीक है ना, नेक्स्ट टू नेक्स्ट, तो यहां पर जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, ठीक है, तो वो लेंथेनाइडों की तुलना में तो स्टूडेंट थोड़ा ज्यादा बढ़ेगा, ठीक है ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एंटर कर रहा है एक्टिनाइड के अंदर फाइव एफ के अंदर, और फाइव एफ का सिग्मा क्या होता है, कमजोर होता है। तो लेंथेनाइडों की तुलना में एक्टिनाइड में जब इलेक्ट्रॉन की एंट्री होती है तो सिग्मा कमजोर रहता है, वहां पर वीक रहता है, जिसके कारण जेड इफेक्टिव ज्यादा बढ़ता है एक्टिनॉइड के अंदर, इसलिए साइज में डिक्रीज भी ज्यादा आपको मिलता है। तो कारण क्या हो गया, फाइव एफ ऑर्बिटल्स जो है उनकी शील्डिंग इफेक्ट पुअर होती है। Question number 21, which of the following lanthanide ion is diamagnetic. Diamagnetic का मतलब हो गया स्टूडेंट अपने को अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो देखना है। तो ये जो सारे एलिमेंट्स हैं स्टूडेंट, ये अपने पास लेंथेनाइड एलिमेंट्स हैं। तो इस इन क्वेश्चंस के माध्यम से मैं आपको एक बात समझ में आपको भी आ रही होगी कि एफ ब्लॉक का क्वेश्चन करने के लिए आपको कम से कम लेंथेनाइड सीरीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और लेंथेनाइड सीरीज पता होने के साथ साथ में उनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी आपको पता होने चाहिए, क्योंकि जनरली क्वेश्चन देखो इस टाइप के पूछे जाते हैं। तो अपने पास ये एलिमेंट है, अब इन एलिमेंट में मैंने ये इसलिए लिखे हैं स्टूडेंट, आपको याद है तो देखो क्वेश्चन अपन आसानी से कर पाएंगे। अगर इन सब की प्लस थ्री स्पीसीज अगर अपन बना लें तो जो एलिमेंट इस सीरीज में जिस नंबर पे आ रहा है एफ में उतने इलेक्ट्रॉन होंगे। अगर मैं यूरोपियम की बात करूं तो स्टूडेंट ये सिक्स नंबर का एलिमेंट है, तो प्लस थ्री के अंदर ये फोर एफ सिक्स कॉन्फ़िगरेशन होगा, बट प्लस टू के अंदर कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, फोर एफ सेवन। तो इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे, सेवन आएंगे। इटरबियम की बात करें स्टूडेंट तो ये थर्टींथ नंबर का एलिमेंट है, तो प्लस थ्री के अंदर तो फोर एफ थर्टीन होगा, बट यहाँ पर आपको प्लस टू दिया है तो फोर एफ फोर्टीन, इसका मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना आएगा, जीरो। सीरियम स्टूडेंट प्लस है ना फर्स्ट एलिमेंट है तो फर्स्ट एलिमेंट है तो प्लस थ्री के अंदर तो एफ में एक इलेक्ट्रॉन होगा, बट इसमें सीरियम प्लस टू बोला आपको, और प्लस टू बोलने का मतलब फोर एफ टू कॉन्फ़िगरेशन होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, दो। समेरियम की स्टूडेंट अपन बात करें तो फिफ्थ नंबर का एलिमेंट है और फिफ्थ नंबर का एलिमेंट है तो प्लस थ्री के अंदर तो फोर एफ फाइव कॉन्फ़िगरेशन होगा, बट प्लस टू के बारे में अपन बात करें तो यहाँ पर फोर एफ सिक्स कॉन्फ़िगरेशन होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, छह। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जिसमें जीरो है वो क्या होगा, डायमैग्नेटिक। तो आंसर कौन सा होगा अपना, second. The reason for greater range of oxidation state in actinoid is attributed to. तो देखो स्टूडेंट, अगर लैंथेनाइड एलिमेंट्स की बात करें तो फोर एफ, फाइव डी और सिक्स एस ये वो सबसेल है जिसमें इलेक्ट्रॉन अपने को अपन बढ़ते हैं या अपने काम आते हैं, ठीक है। एक्टिनॉइड्स एलिमेंट्स की अगर अपन स्टूडेंट बात करें तो फाइव एफ, सिक्स डी और सेवन एस ये वो ऑर्बिटल्स हैं, सबसेल्स हैं जिनमें कॉन्फ़िगरेशन लिखते समय अपने को इलेक्ट्रॉन बढ़ने होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन डी ब्लॉक आप जब पढ़ते हो स्टूडेंट्स तो आप जानते हो कि एन माइनस वन डी और एन एस के अंदर तो एनर्जी गैप कम होता ही है, एनर्जी गैप जो है वो लेस। तो अपन जानते हैं कि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ, फिर इलेक्ट्रॉन यहाँ, फिर अपन वन टू फोर्टीन यहाँ बढ़ते हैं, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, फिर वन टू फोर्टीन अपन बढ़ते हैं। अब ये बात अलग है कि मोस्ट ऑफ लैंथेनाइड और एक्टिनाइड एलिमेंट्स में ये डी वाला इलेक्ट्रॉन जो है वो इधर शिफ्ट हो जाता है। तो डी के अंदर आप जानते हो कि जनरल कॉन्फ़िगरेशन अपन लिखना चाहें तो N S two N minus one के अंदर इलेक्ट्रॉन वैसे पैटर्न से तो वन आ रहा है, बट वो इलेक्ट्रॉन जनरली कहाँ शिफ्ट हो जाता है, एफ के अंदर, तो जीरो या वन यहाँ पर जनरल कॉन्फ़िगरेशन में लिखते हैं, और एन माइनस टू एफ के अंदर इलेक्ट्रॉन वेरी होता है वन टू फोर्टीन। तो स्टूडेंट अपन चलो एक इलेक्ट्रॉन ये मानकर चलते हैं, तो तीन इलेक्ट्रॉन तो कम से कम पार्टिसिपेट करेंगे ही करेंगे जनरल वे में अपन बात करें तो, चाहे लेंथेनाइड हो चाहे एक्टिनाइड। तो इनकी जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो दोनों की जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो कौन सी होगी, प्लस थ्री तो होगी। लेकिन आप अगर प्लस थ्री के बाद में भी ऑक्सीडेशन स्टेट चाहते हैं तो उसमें आपको पार्टिसिपेशन एफ इलेक्ट्रॉन्स का चाहिए। तो स्टूडेंट होता क्या है, कि फाइव एफ और सिक्स डी के बीच का जो एनर्जी गैप है वो फोर एफ और फाइव डी की तुलना में कम होता है। ये जो दो सबसेल दिख रहे हैं ना आपको, फाइव एफ और सिक्स डी, इनका एनर्जी गैप जो है वो फोर एफ और फाइव डी की तुलना में कम होता है। यहाँ पर लेस एनर्जी का गैप होता है। तो यहाँ पर लेस एनर्जी का गैप है, इसका मतलब अपन ये कह सकते हैं कि फाइव एफ, सिक्स डी और सेवन एस के बीच में एनर्जी ऑलमोस्ट इक्वल होती है, इसलिए फाइव एफ के इलेक्ट्रॉन ज्यादा आसानी से यहाँ पर पार्टिसिपेट कर लेते हैं और ज्यादा नंबर में ऑक्सीडेशन स्टेट एक्टिनाइड शो करते हैं। तो आंसर आपका कौन सा होगा, five F, six D and seven S, ठीक है ना, उनकी कंपेरेबल एनर्जी होती है, बहुत ज्यादा डिफरेंस यहाँ पर नहीं होता है, इस कारण से एक्टिनाइड जो है वो ज्यादा संख्या में ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। तो आंसर कौन सा होगा अपना, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें स्टूडेंट, ये मेटलर्जी का बहुत ही इंफॉर्मेटिव टाइप का क्वेश्चन है। हेमेटाइट का फॉर्मूला आपको पता है, मैग्नेटाइट F E three O four होता है, कैलेमाइन Z N C O three होता है और ये कंपाउंड। तो अपन कह सकते हैं इसके अकॉर्डिंग आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट के अंदर हो गया आपका सेकंड, ठीक है। इसमें थोड़ा मिस प्रिंटिंग है यहाँ पर, तो इस टाइप से अपन मैच कर लेंगे। क्लियर है क्या? फोर्थ में फोर्थ होगा, तो ये तो आपके आंसर होंगे नहीं। थर्ड के अंदर सेकंड होगा, तो ये आंसर आपका चला जाएगा, जो भी आंसर आपको मैच करने से मिल रहा है। Question number 24, out of the following statement identify the incorrect. Again आपको ये इनकरेक्ट आपको पूछा है, तो स्टूडेंट ये मेटलर्जी का क्वेश्चन है। इसके अंदर देखो, during benefaction of an ore by hydraulic washing, तो बेनिफेक्शन, बेनिफेक्शन का मतलब होता है स्टूडेंट सांद्रण, बेनिफेक्शन हो या ड्रेसिंग ऑफ ओर हो, ड्रेसिंग ऑफ ओर हो या फिर कंसंट्रेशन ऑफ ओर हो, या हिंदी में अपन बात करें तो अयस्क का सांद्रण हो, ठीक है। इनका मतलब क्या होता है स्टूडेंट, अयस्क के सांद्रण का मतलब हो गया कि जब अपन ओर को लेके आते हैं माइनिंग के द्वारा, फिर अपन उसको छोटे टुकड़ों में तोड़ लेते हैं पाउडर्ड फॉर्म में, उसमें बहुत सारी इंप्योरिटीज हैं, मतलब जो अपने पास गिवन मास है उसमें अपना डिजायर्ड और बहुत कम है, उसका कंसंट्रेशन कम है, तो सीधी बात है इंप्योरिटीज को हटा दो, अयस्क का या और का कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा। तो कंसंट्रेशन या बेनिफेक्शन का मतलब क्या होता है, इंप्योरिटीज को हटाना। हाइड्रोलिक वॉशिंग से अपन करते हैं तो lighter gangue particles are washed away leaving ore particles, तो बिल्कुल ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है स्टूडेंट, कोई दिक्कत नहीं है। ये कंसंट्रेशन को डिफाइन कर रखा है इस पॉइंट के अंदर कि भाई कंसंट्रेशन के द्वारा जो गैंग पार्टिकल्स होते हैं है ना, उनको अपन अलग कर सकते हैं वॉशिंग के द्वारा जो हल्के पार्टिकल्स हैं। अगला है pure A L two O three can not be obtained by the process of leaching bauxite और with concentrate solution of sodium hydroxide. तो स्टूडेंट A L two O three का कंसंट्रेशन अपन केमिकल कंसंट्रेशन करवाते हैं जिसमें, अ, लीचिंग करवाते हैं, उसको अपन हिंदी में निक्षालन बोलते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि अपन केमिकल जो कंसंट्रेशन मेथड में जो लीचिंग आता है उसकी डेफिनेशन क्या होती है स्टूडेंट, कि कोई जो अपना ओर है उसकी रिएक्शन अपन ऐसे रिएजेंट से अपन करवाते हैं जो ओर के साथ में तो सॉल्युबल कंपाउंड बनाए बट इंप्योरिटीज के साथ में इनसॉल्युबल हो। तो आप जानते हो student A L two O three जो है ये तो एम्फोटेरिक है, ये एम्फोटेरिक होता है। और बेसिकली ये जो जिस प्रोसेस के बारे में बात कर रखा है, डिस्कशन कर रखा है, ये बेयर प्रोसेस है। बेयर प्रोसेस के अंदर जो है वो अपन रेड बॉक्साइट के लिए स्पेशली काम में लेते हैं, जिसके अंदर इम्प्योरिटी मेनली कौन सी होती है, इम्प्योरिटी मेनली होती है इसके अंदर F E two O three की, ठीक है, बेसिक इम्प्योरिटी मेनली होती है। तो अपन NaOH के साथ में अगर अपन स्टूडेंट रिएक्शन करवाते हैं तो आपको पता है इम्प्योरिटी अपनी बेसिक है तो उसके साथ में तो रिएक्शन होगी नहीं, ठीक है, और ये एम्फोटेरिक है तो ये तो रिएक्शन कर लेगा, और रिएक्शन करेगा तो आप जानते हो स्टूडेंट सॉल्युबल कंपाउंड बनेगा, मेटालुमिनेट यहाँ पर बनेगा। तो इसका मतलब रिएक्शन होती है, लेकिन इसमें क्या बोल रखा है, कैन not be obtained. तो अपन A L two O three को लीचिंग के, कंसंट्रेट एच एन के साथ में अपन रिएक्ट करा के बिल्कुल इंप्योरिटीज को साइड में कर सकते हैं, सॉल्युबल कंपाउंड को अलग कर सकते हैं अपन। जबकि इसमें लिखा है कैन not be obtained, तो ये स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट होगा, तो आंसर तो आपका ये आ गया। लेकिन अपन अगला स्टेटमेंट पढ़ते हैं, during froth flotation process ore particles are removed as froth leaving behind gangue. तो फ्रॉथ फ्लोटेशन प्रोसेस जो होता है, झाग प्लवन विधि, उसमें क्या होता है स्टूडेंट, सल्फाइड ओर के लिए अपन करवाते हैं। सल्फाइड ओर जो है वो एक प्रकार से हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है, तो वाटर एंड ऑयल के मिक्सर में वो प्रीफरेबली ऑयल से वेट होते हैं, एड्जॉर्ब होते हैं और ऑयल के फ्रॉथ बनते हैं, तो वो फ्रॉथ के साथ में सल्फाइड ओर जो है वो अलग हो जाते हैं। और इम्प्योरिटी जो है वो लायोफिलिक नेचर की होती है, तो वो कंटेनर में रह जाएगी, तो ये बिल्कुल स्टेटमेंट करेक्ट है। Sulphide ore can be successfully separated using froth flotation process by varying oil to water ratio, बिल्कुल करेक्ट बात है स्टूडेंट। तो आंसर इसमें कौन सा होगा, second. Which one of the following not a calcination reaction. Calcination में क्या करवाते हैं स्टूडेंट, एक तरीके का थर्मल डिकम्पोजिशन है, एयर की एब्सेंस में आपको गर्म करना है, कंपाउंड टूट जाता है, गैसेज वगैरह निकलती है। तो यहाँ पर ये कार्बोनेट है ना, मैग्नीशियम कैल्शियम का कार्बोनेट है, एयर की एब्सेंस में गर्म कर रहे हैं तो ये ऑक्साइड में टूट रहा है, CO2 बन रहा है, तो ये कैल्सिनेशन प्रोसेस हुआ। इसी प्रकार से इस कार्बोनेट को अपन गर्म कर रहे हैं एयर की एब्सेंस में, तो ये कैल्सिनेशन हुआ। और हाइड्रेटेड ऑक्साइड है, गर्म कर रहे हैं एयर के एब्सेंस के अंदर, तो ये भी कैल्सिनेशन हुआ। तो हाइड्रेटेड ऑक्साइड हुआ, हाइड्रोक्साइड हुआ, कार्बोनेट हुआ, इनको एयर की प्रेजेंस में अपन अगर एब्सेंस में अपन गर्म करें वही कैल्सिनेशन होता है। ये कैल्सिनेशन की रिएक्शन नहीं है। रोस्टिंग ऑफ सल्फाइड, तो स्टूडेंट रोस्टिंग का मतलब हो गया कि heating of ore, heating of ore in the presence of oxygen, air की प्रेजेंस के अंदर अपन गर्म करते हैं। और रोस्टिंग किसका करवाते हैं अपन, सल्फाइड ओर का करवाते हैं।
तो वहां पर जैसे फॉर एग्जांपल आप ऐसे समझो, जैसे ZnS है, एक सल्फाइड और है, एयर की प्रेजेंस में अपन इसको गर्म कर रहे हैं तो यहाँ पर बाई प्रोडक्ट SO2 बनता है जो कॉन्टेक्ट प्रोसेस H2SO4 के अंदर काम में लेते हैं। तो अपने को आइडिया हो गया कि रोस्टिंग ऑफ सल्फाइड के अंदर कोई गैस निकलती है वो 100% SO2, लेकिन कंफर्म कर लेते हैं आगे की इंफॉर्मेशन से as a by product. This is colourless gas, बिल्कुल SO2 colourless gas होती है। Choking smell of burnt sulphur, sulphur को जब अपन जलाते हैं तो इस जिस टाइप की स्मेल आती है वही आपको मिल रही है। And causes great damage to respiratory organ, तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन को डैमेज करती है एसिड रेन के दौरान। एसिड, एसिड रेन के दौरान आपको पता है H2SO4 के कारण प्रॉब्लम होती है। Its aqueous solution is acidic, तो बिल्कुल SO2 का एक्वस सॉल्यूशन जो है वो एसिडिक होगा क्योंकि यहाँ पर सल्फ्यूरस एसिड बनेगा और ये ऐसा एसिड है जिसको अपन ने आइसोलेट नहीं कर पाते हैं अपन इसको। आंसर कौन सा होगा यहाँ पर? SO2। Question number 27 student, which of the following reaction is the metal displacement reaction? तो मेटल किसमें डिस्प्लेस हो रही है स्टूडेंट? देखो Cr2O3 से Cr metal displace हो गई, जबकि यहां पर मेटल डिस्प्लेसमेंट आपको नहीं मिल रहा है, यहां पर भी नहीं मिल रहा, तो आंसर कौन सा होगा? First. Considering Ellingham diagram, which of the following metal can be used to reduce alumina? तो student Ellingham diagram delta G versus T graph होता है। जनरली ऑक्साइड का फॉर्मेशन अपन जानते हैं कि स्पॉन्टेनियस होता है, तो ये जीरो कहीं ऊपर है और ये डेल्टा जी के मान जो है वो सारे नेगेटिव के अंदर है। Al2O3 का आपको क्या करना है, एलुमिना, एलुमिना का जैसे एल्यूमिनियम के फॉर्मेशन के लिए एल्यूमिनियम थ्री बाई टू ऑक्सीजन या थ्री लिख लो आप, तो यहाँ पर अपने पास Al2O3 आ गया, ठीक है। ये ऑक्साइड के फॉर्मेशन Al2O3 के लिए एलिंगम डायग्राम में इस टाइप की लाइन आएगी। अब ये तो समझ में आ रहा है कि इसका स्लोप पॉजिटिव क्यों होगा, क्योंकि मेटल जो है वो ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन करके ऑक्साइड बना रही है, तो यहाँ पर सॉलिड गैस सॉलिड, तो आप जानते हो कि यहाँ पर एंट्रोपी घट रही है और एंट्रोपी यहाँ पर घट रही है तो स्लोप कैसा होगा, पॉजिटिव, क्योंकि अपन जानते हैं delta G delta H minus T delta S, इसको अपने वाई एक्सिस पर ले रखा है और टेम्परेचर को अपने एक्स एक्सिस पर ले रखा है, तो माइनस डेल्टा एस जो है वो स्लोप होगा। मतलब डेल्टा एस का मान नेगेटिव है तो स्लोप कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। मैग्नीशियम ज्यादा रिएक्टिव होती है तो किसी गिवन टेम्परेचर पर अगर एल्यूमिनियम का ऑक्साइड बन रहा है, एक मैग्नीशियम का ऑक्साइड बन रहा है, तो मैग्नीशियम ज्यादा रिएक्टिव होती है तो उसके ऑक्साइड का फॉर्मेशन ज्यादा स्पॉन्टेनियस होगा, और ज्यादा स्पॉन्टेनियस होगा तो आप ये कह सकते हो मैग्नीशियम का ऑक्साइड अगर बन रहा है तो वो लाइन नीचे आएगी।
मैग्नीशियम के ऑक्साइड फॉर्मेशन की लाइन जो है एलिंगम डायग्राम में A L two O three से नीचे आएगी, क्योंकि मैग्नीशियम ज्यादा रिएक्टिव होता है और डेल्टा जी का मान ज्यादा नेगेटिव किसी गिवन टेम्परेचर पर प्रोवाइड करेगा। तो यहीं से अपने को आंसर तो ये मिल चुका है स्टूडेंट। एलिंगम डायग्राम के अंदर आपको अगर रिडक्शन करवाना है A L two O three का, तो A L two O three का रिडक्शन करवाना है तो स्टूडेंट जो डेल्टा जी का मान नेगेटिव नोट करोगे वो तो यहाँ पर पॉजिटिव लिखना पड़ेगा अपने को, क्योंकि नोट तो आपने फॉर्मेशन के लिए किया है और रिडक्शन करवा रहे हो मतलब रिएक्शन को अपोजिट लिख रहे हैं अपन, डिकम्पोजिशन करवा रहे हैं, तो डेल्टा जी का मान पॉजिटिव होगा। और मैग्नीशियम को रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में काम में लेंगे तो स्टूडेंट यहाँ पर डेल्टा जी का मान जो है वो ज्यादा नेगेटिव होगा, जो इसको स्पॉन्टेनियस बना देगा। तो एलिंगम डायग्राम में एक सिंपल सा फंडा है, मैं थोड़ा बात डिटेल में इसलिए कर गया कि बात आपके रिवाइज हो जाए। होता क्या है स्टूडेंट, एलिंगम डायग्राम के अंदर जो नीचे वाली जो लाइन होती है उसका जो मेटल है वो ऊपर वाली लाइन के ऑक्साइड का रिडक्शन कर सकता है। तो maximum temperature that can be achieved in blast furnace. तो स्टूडेंट पायरोमेटलर्जी के अंदर जब अपन बात करते हैं स्पेशली ब्लास्ट फर्नेस की, तो ब्लास्ट फर्नेस के अंदर तीन जोन होते हैं। एक तो होता है student reduction zone, reduction zone, एक होता है स्टूडेंट अपना slag formation zone, slag formation zone, और एक होता है कंबशन जोन। तो स्टूडेंट यहाँ पर कंबशन होता है तो यहाँ का मैक्सिमम टेम्परेचर 2200 डिग्री सेंटीग्रेड तक अप्रोच कर जाता है। ऊपर की ओर जाने पर आपको पता है कि टेम्परेचर कम होता जाएगा। तो low temperature zone reduction zone होता है जहाँ पर टेम्परेचर साढ़े तीन सौ, साढ़े सात सौ तक एक प्रकार से होता है। स्लैग फॉर्मेशन हजार पंद्रह सौ तक, और फिर नीचे कंबशन जोन में सबसे ज्यादा टेम्परेचर, तो अप टू मैक्सिमम रेंज आपको पूछी है तो 2200, ठीक है। ब्लास्ट फर्नेस में इस टेम्परेचर की व्यवस्था होती है। Identify the correct statement from the following vapour phase refining. तो स्टूडेंट वेपर फेज रिफाइनिंग क्या होती है? पहली बात तो प्यूरिफिकेशन मेथड है, और इसके अंदर ये मेटल, इम्प्योर मेटल जो रिडक्शन मेथड के बाद में आपकी आती है, तो इम्प्योरिटी और मेटल इसकी ऐसी सूटेबल रिएजेंट से अपन रिएक्शन कराते हैं जो मेटल के साथ में तो वॉलेटाइल कंपाउंड बनाए और इम्प्योरिटी उस रिएजेंट के साथ में रिएक्शन नहीं करे। तो एक तरीके से मेटल की रिएक्शन सूटेबल रिएजेंट से कराने पर वॉलेटाइल कंपाउंड बन गया, इसको वेपर फेज के अंदर अपन अलग कर लेंगे, फिर अपन उसको थोड़ा और गर्म करके डिकम्पोज करके मेटल साइड में कर लेते हैं, इम्प्योरिटीज कहीं दूर रह गई। ये मेथड क्या कहलाता है? Vapour phase refining. तो निकल का जो वेपर फेज रिफाइनिंग के अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड काम में लेते हैं, जिसमें N आई सी ओ फोर बनता है और ये वॉलेटाइल कंपाउंड बन गया, तो वॉलेटाइल है इसलिए इसको अपन वेपर फेज में अलग कर लेंगे, इम्प्योरिटी दूर रह जाएगी, फिर अपन डिकम्पोजिशन कर लेंगे वापस से, तो आपको प्योर निकल यहाँ पर मिल जाएगी। बट स्टूडेंट इस मेथड को कहते हैं मॉन्ड प्रोसेस, और इसमें नाम क्या दिया है इसको? वॉन आर्केल। तो ये स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो गया।
वॉन आर्केल में जर्कोनियम, ठीक है ना, जर्कोनियम वगैरह काम में लेते हैं जहां पर रिएजेंट आयोडीन होता है अपना। Pig iron can be moduled moulded into a variety of shape. तो ब्लास्ट फर्नेस से जो अपन वहां से रिड्यूस आयरन जो अपन क्रूड मेटल वहां से जो गेन करते हैं उसी को अपन बोलते हैं पिग आयरन, और उसको किसी भी टाइप के एक प्रकार से शेप के अंदर लाया जा सकता है, इसीलिए उसको जिस भी शेप में आप स्टोर करते हैं उसको कास्ट आयरन फिर बोलते हैं। तो ये बात भी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो पिग आयरन कैन बी, ये स्टेटमेंट आंसर मिल गया अपने को, लेकिन बाकी इनकरेक्ट है वो चेक कर लेते हैं। रोट आयरन, तो स्टूडेंट पिग आयरन जो अपन फर्नेस से लेते हैं, फिर अपन पर्टिकुलर शेप में अपन रख लेते हैं, कास्ट आयरन हो गया, फिर प्यूरिफिकेशन करने के बाद में आपको रोट आयरन मिलता है। तो wrought iron is the pure form, ठीक है। Blister copper has blistered appearance due to evolution of SO2। Student copper की मेटलर्जी जब आप पढ़ते हो तो उसके अंदर कॉपर मैट अपन जब लास्ट में बेसेमराइजेशन में अपन लेते हैं तो बेसिकली होता क्या है कि जब ऑटो रिडक्शन होता है, सेल्फ रिडक्शन होता है, तो उसके अंदर क्या होता है सी यू टू एस, ठीक है ना, वो तो अपना अनरोस्टेड कुछ और होता है और थोड़ा रोस्टेड और अपने पास सी यू टू ओ होता है, इनकी आपस में रिएक्शन होती है तो वहां पर एस ओ टू निकलती है और उस एस ओ टू निकलने से ही एक प्रकार से ब्लिस्टर्ड लाइक स्ट्रक्चर बनती है। तो ये स्टेटमेंट जो है गलत हो गया क्योंकि इसमें सी ओ टू के कारण ब्लिस्टर्ड नेचर अपीयरेंस बता रखी है, तो गलत हो गया। आंसर कौन सा होगा? Second. Match items of column first and second. Cyanide process concentration method है स्टूडेंट, एजी और एयू के लिए काम में लेते हैं, तो आंसर जाएगा इसमें फोर। फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड एक फिजिकल मेथड हो गया कंसंट्रेशन का, जो स्पेशली सल्फाइड और के लिए काम में लेते हैं, तो इसमें आंसर हो गया सेकंड। इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन की अगर अपन बात करें स्टूडेंट तो ये अपन एल्यूमिनियम के लिए काम में लेते हैं इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन, जिसको हॉल हेरोल्ड प्रोसेस भी बोलते हैं। जॉन रिफाइनिंग एक प्यूरिफिकेशन मेथड है। जॉन रिफाइनिंग के अंदर सेमीकंडक्टर्स को हाईली प्योर कंडीशन में प्राप्त करते हैं, तो इसमें आंसर कौन सा होगा? First. Which one of the following method can be used to obtain highly pure metal which is liquid at room pressure? Student जब ये क्वेश्चन आया था तो कई स्टूडेंट, अच्छे स्टूडेंट्स ने इसको गरम, गलत किया था। उसका कारण क्या था कि एनसीईआरटी में एक प्यूरिफिकेशन मेथड्स में एक लाइन लिखी है स्पेशली जॉन रिफाइनिंग के लिए, कि जॉन रिफाइनिंग जो है वो सिलिकॉन और जर्मेनियम को हाईली प्योर्ड कंडीशन में प्राप्त करने के लिए काम में लेते हैं, और हाईली प्योर्ड नाम देखते ही कईयों ने जॉन रिफाइनिंग टिक कर दिया था, बट वो बात थी स्पेशली सेमीकंडक्टर्स के लिए। यहाँ जनरल बात है, यहाँ पर की पॉइंट है ये वाला, which is liquid at room temperature. कोई भी लिक्विड आपके पास अगर कोई मिक्सर है, ठीक है, और लिक्विड के अंदर आप अगर दो लिक्विड है ए और बी, तो ऑब्वियस बात है कि बॉइलिंग पॉइंट जो है वो कैरेक्टरिस्टिक चीज होती है, तो उसमें डिफरेंस होगा ही होगा, ठीक है। तो एक प्रकार से जो जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा वो एक प्रकार से अलग हो जाएगा और दूसरा कंपोनेंट पीछे रह जाएगा, यही डिस्टिलेशन कहलाता है। तो लिक्विड मिक्सर को सेपरेट करने के लिए डिस्टिलेशन Best मेथड है। तो इसमें आंसर कौन सा होगा, सेकंड। तो स्टूडेंट आपने ये अभी डिस्कशन आपने देखा तो इसमें निश्चित रूप से आपको कुछ सीखने को मिला है और आपने इस डिस्कशन से आपको स्टूडेंट्स ये आपको समझना है कि एग्जाम जो पेपर आपका होने वाला है 23 का, उसमें किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। बहुत ही आसान आसान स्टूडेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे डीएफ ब्लॉक की बात करें स्टूडेंट तो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से रिलेटेड, ठीक है ना, कुछ कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज हैं उनसे रिलेटेड, है ना, बहुत आसान क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मेटलर्जी में आपने देखा जैसे आपने प्यूरिफिकेशन मेथड्स हुए, कंसंट्रेशन मेथड्स हुए, है ना, इनमें से क्वेश्चन जनरली पूछे जाते हैं। फिर भी आप आयरन की, कॉपर की, एल्यूमिनियम की मेटलर्जी को भी थोड़ा बहुत ध्यान से पढ़-, पढ़ें। तो सर टाइम आपके पास कम बचा है, फिर भी आपने यहाँ पर टाइम दिया है तो ऑब्वियस कुछ सीखा होगा आपने, और बढ़िया तरीके से बचे हुए समय के अंदर आउटपुट वाली पढ़ाई करें, ठीक है ना। और आपको 2023 की जो एग्ज़ाम जो आप देने जा रहे हो 7 मई की, उसके लिए दिल से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और बेहतर परिणाम के लिए आपको फिर से शुभकामनाएं मैं आपको दे रहा हूँ। आप खूब पढ़े, आगे बढ़े और आपने बहुत मेहनत कर रखी है स्टूडेंट, कॉन्फिडेंस जो है वो अपना उस लेवल पर होना चाहिए, ठीक है ना। अपनी मेहनत पर अपने को भरोसा होना चाहिए और अच्छे तरीके से आप पेपर दें। धन्यवाद, thank you.